पूर्वी दिल्ली नगनिगं सादरा उत्वी जोन के यमना विहाद पारसर परमौत गुपता ने अपने वाड में मच्छों की रोग खाम के लिए लगातार जागरू का वियान चला रखा है इसा वियान को पूरे वाड में निरंतर बीते सोमवार से शुरू किया गया था परमौत गुपता ने बताये कि ये मोसम बीमारियो वाला मोसम होता है क्योंकि बरसाद के मोसम में मच्छर पैदा होने से मच्छर जनित कई बीमारिया होने का भी खतरा बना रहता है इसके समस्या कहीं देखने को अभी तक नहीं मिली हैं मगर चोटी-चोटी चीज़ देखनों को मिली हैं लोग अपने घरों के आगे कुछ मट्टी के बरतन कुछ प्याले रख देते हैं जिनके अंदर वो जानवरों को कहीं पानी पीने के लिए या कुछ डालने के लिए होता गया बर्शाद का पानी उसमें इखटा होता है और वह साब पानी डेंगु और मलेरिया का जनक भी बनता है तो ऐसी चीजों से बचे मेरा सभी से अन्रोध है यही निवेदन है कि आप सब की मेहनत से वाड न्यून्तम डेंगु मलेरिया केसे के अंदर पिछले वर्ष रहा है इस भी इसी इस्तिती में रहे और जीरो टेंगु मलेरिया हो यह नजारा है यमना भिहार सी आठ और सी साथ ब्लॉक का इनके साथ इलाके के बारसद और स्वास भाग हुए सपाई अधिकारी इस मुहिं को सपल बनाने में लगे हैं हाग में बैनर लेकर यमना भिहार की जनता को मच्छर की रोग ठाम के लिए जादू कर रहे हैं यहीं नहीं लोगों को घरों तक आवाज पहुचाने के लिए माइक की दुआरा मच्छों से बचाने के उपाई भी बताई जा रहे हैं तानी लोगों का इस रैली के लिए क्या कहना है मैं यह कहना चाहूँ कि इनका काम बहुत ही यहां पर अच्छा है साफ सफाई यहां पर बहुत अच्छी तरह हो रही है तरीके अपना कुड़ा करकट जो है आपके जो एमसीडी के अधिका रही है वो अच्छी तरह की सफाई कर रहे हैं और इनका पूरा सही हो हमारे संग लेता है हमारे ब्लॉग में अंदेरे की काफी प्रशानी थी जो हमने परमोची को बताया तो उसके बाद इन्होंने यहां सारी लाइट्स चेंड करवाने के बाद सारी लाइट्स लगवा दी है जिससे यहां अब गौश्टने का इंतजाम पूरा हो गया है तो बागी इंका स खाम के लिए बचाव के लिए जनता का जागुर्प होना भी जरूरी है प्रिंच सोलंकी तेज गाहे दिल्दी